वा करीब साड़े आठ बजे महेंद्रगर में एक बड़ा हाथसा हुआ जहाँ पर बच्चों से भरी एक बस पलट गई अब इसी मामले में बड़ी खबर सामने आ रही है स्कूल प्रिंसिपल दिप्ती राओ को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है आपको बता दें कि प्रिंसिपल दिप्ती राओं की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है नशे में धुत जो बस ड्राइवर था उसे खेडी गाओं के ग्रामिडों ने रोका था और ड्राइवर के नशे में होने की सूचना जो है ग्रामिडों ने प्रिंसिपल को दी थी प् प्रिंसिपल को आपको बता दें कि सहलंग गाउं का रहने वाला है आरोपी बस ड्राइवर और उस वक्त वो नशे में धुत था जिसकी वज़ा से ये बड़ा हाथसा हुआ और इस हाथसे में 6 मासुमों की जान चली गई तो अब प्रिंसिपल दिप्ती पर बड़ी लापरवाही सामने आई है नशे में धुत ड्राइवर की जानकारी जो थी वो उन्हें मिल गई थी हाथसे से पहले ही अगर यहाँ पर सही कदम उठा दिया होता प्रिंसिपल दिप्ती राव ने तो शायद ये बड़े हाथसे को र तो इस पूरे मामले में स्कूल प्रिंसिपल दिप्ती राव को पुलिस ने हिरासत में लिया है बड़ी लापरवाही जो है वो सामने आई है यहीं इस पूरे स्कूल बस हाथ से के बाद परिवेहन मंत्री ने बड़ा फैसल लिया है स्कूल बसों की फिटनेस जो है वो चेक कराने के ओर्डर दिये है परिवेहन मंत्री असीन गोयल ने इसके आदेश दे दिये है जिला शिक्षय अधिकारियों को भी एक सर्कूलर जारी करना होगा फिटनेस चेक करने के लिए ये सर्कूलर जारी किया जाएगा स्थानिय डिटियों को भी स्कूल के खिलाफ एफाईयार दर्ज करवाने के आदेश दे दिये गए है तो ये बड़ा एक्षन लिया है परिवहन मंत्री असीम गोयल ने जहां स्थानिय डिटियों को स्कूल के खिलाफ एफाईयार दर्ज कराने के आदेश दे दिये गए है तो कूल प्रिइंसिपल को विरासत में ले लिया है उसके बाद परिवहन मंत्री का एक बड़ा फैसला मेहिंदरगड के कनीना में आज एक दुखदाई घटना हुई है सबसे पहले तो मैं परमपिता प्रमात्मा से उनके चर्नों विंती करूँगा दिवंगत आत्मा को शांती दे उन बच्चों को आत्मा को और परीजिनों को संबलने का एक संबल दें ताकत दें और मैंने एक निज़ेश दिये है उच्छ अदिकारी के एक कमेटी बनाई है जांच कमेटी एक चंदिगण के हमारे उच्छ अदिकारी की अधिक्षता में उस सारे पहलू की जांच करेगी और हमने वहां लोकल डीटियों को भी अदेश दिये हैं कि वह स्पूल के खिलाफ ए और जो हमारे MBA स्थर के एक अधिकारी हैं, उनको भी हम देखते हैं कि अगर वो जांच में दोशी पाएगे कि कागज पूरे नहीं थे, तो उनको भी सेस्पेंट करने की बात है और मैं एक जानकारी के लिए बता दूँ, हमने अलड़ी तीसरे महिने के अंदर इस बस का स्कूल संचालकों के सीधी-सीधी लापरवा ही इस गठना में देखी जा रही है, और मैंने अभी उच्छदकारीं को ये भी निर्देश दिये हैं कि सभी स्कूलों की, हर्याना के सभी स्कूलों के जो वीकल्स हैं, उनकी फिट्नेस की जांच कराएं, और सभी जो हमारे DTOs हैं, एक सर्कूलर टाइप जारी करेंगे DTOs को, और स्कूलों की सारे, हर्याना के जितने भी स्कूल के वीकल्स हैं, उनकी जांच होगे हैं, इस बस हाथ से पर राष्ट्रपती दौबदी मुर्मो ने भी ट्वीट कर दुख जताया है, उन्होंने ट्वीट में लिखा कि हर वे बच्चों के शिग्र स्वस्थ होने की काम ना करती हैं, तो ये ट्वीट किया देशकी राष्ट्रपती दौबदी मुर्मो ने जहां उन्होंने अपनी सम्वेदनाई जाहिर की और दुख जताया पूरे हाथ से को लेकर इसी को लेकर प्यम मोधी ने भी हाथ से को लेकर ट्वीट किया, उन्होंने एक्स पर लिखा कि हर्याणा के महिंद्रगड में जो हाथ सा हुआ वो अत्यंत पिड़ा दायक है, मेरी शोक सम्वेदनाई उन सभी परिवारों के साथ है, जिनोंने इस दुरघटना में अपने बच्चों को खो दिया है, के साथ ही मैं सभी घायल बच्चों के शेख्र स्वास्थ होने की कामना करता हूं, राज्यसरकार की देखरेक में स्थाने प्रशासन पिड़तों और उनके परिजनों की हर संभव साहता में जुटा है, तो पीम मोधी और राश्ट्रपती का इस प हैता कर रही है राज्यसरकार, देश के ग्रह मंत्री अमिर्च शाह ने भी महेंद्रगड बस स्कूल हाथ से पर ठूइट कर दुख जताया है, उन्होंने कहा कि स्कूल बस का दुरगटना गरस होना बेहत दुखद है, मेरी समवेदनाय मृतक बच्चों के शोक संतप्त परि ग्रह मंत्री अमिर्च शाह का ये टुईट है, जहां उन्होंने लिखा कि मेरी समवेदनाय जो है वो परिवार के साथ है और स्थानय परश्रासन के दौरा ग्रह बच्चों को जो भी साहता है वो पहुंचाई जा रही है और इसी के साथ साथ उन्होंने स्थ होने की भी कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी ने भी ट्वीट कर अपनी सम्वेदनाई प्रकट की है ट्वीट में उन्हें ने लिखा कि हर्याना के महेंदरगर जिले में हुई बस दुरगटना में मासुमों की मृत्यू का समाचार बेहत दुखद है मैं सभी शोक संतप्त परिजणों को अपनी गहरी सम्वेदनाई व्यक्त करता हूँ साथ ही सभी घायलों के जल्द ठीक होने की आशा भी करता हूँ वहीं मुख्यमंत्री नायव सिंग सैनी ने भी महेंदरगर कनीना हाथ से पर अपनी सम्वेदनाई प्रकट की सियम ने कहा कि महेंदरगर कनीना में ये जो हाथ सा हुआ इससे मैं बेहत आहत हूँ मेरी सम्वेदनाई सभी शोक संतप परिवारों के साथ है हाथ से की जांच करा कर दोशों के खिलाव सक्त कारवाई की जाएगी मुख्यमंत्री नायप सिंग सैनी ने कनीना स्कूल बस हाथ से की जानकारी लेते हुए डिप्टी कमिशनर से फोन पर बातचीत की मुख्यमंत्री ने डिप्टी कमिशनर को फोन के माध्यम से ये आदेश दिया कि घायलों के इलाज के लिए फर संभव प्रियास किये जाएं। सुकूल बस के दुर घटना गर्स्त होने से मैं बहुत आहत हूं। मेरी समयंदनाएं उन सभी सोक संभत परिवारों के साथ हैं जिनों ने इस हादसे में अपने बच्चों को खोए हैं। स्थानिय परसासन घायलों के देखबाल के लिए पूरी तरह से मुस्ताइद है। इस हादसे की जांच करवा करके जो भी दोसी विकती है उसके खलाफ सक्त कारवाई की जाएगी। और क्योंकि Code of Conduct लगावा है हम ये भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि बच्चों को जो जिनोंने अपनी जान गवाई हैं परिवारों को उचित मावजा और जो हॉस्पिटल में अडमिट हैं घायल हैं उनके इलाज के लिए भी सरकार कौन रूप से उनकी देखबाल के लिए स्थाने परशासन घायलों की साहता के लिए मुफ्तैद है सभी घायलों के शिग्र स्वस्थ होने की काम ना करता हूं वही शिक्ष्या मंत्री सीमा त्रिखा भी घायलों का हाल जानने के लिए रेवाडी अस्पताल पहुंची क्या कुछ कहा उन्होंने आई आपको सुनाते हैं जी लापर भाई तो सबसे बड़ी है कि आज गर्स्टीड हॉलिडे है और स्कूल चल की हो रहा है फिर लापर भाई यह है कि सुबा बच्चों को जो बंदा लेने जा रहा है मैंने कहती है कि आज नवरात्रे भी हैं और उसके बाद जो बच्चे को सुबा बसे लेने चाहती है वह अपने पॉइंट से लगब पांच साड़े पांच निकलती है तो इस ड्राइवर ने जैसा बताया जा रहा है कि शराप पीवी थी तो इसने कितने बज़े पी और पी हुए tes cassal को से डरने की किया बात है शिक्त तो जो शिक्षालस देने है वी डा पिवी रास्त साथ जो हमारे विड्याले हैं ऑं तो उसे मा सरुसवती का मंदिर मानते हैं एकडेमिक सिक्षा के सासा अथ संसकार मर्यादा कानून नियम पढ़ाने का काम किया जाता है रेड ग्रीन लाइट हम बच्चे को सेकंड क्लास में समझाते हैं तो जो स्कूल चला रहे उनको भी तो ये समयने की जरूरत है कारवाई क्या होगी आप पूरे प्रदेश को यह बताना चाहती हो कि आज स्कूल नहीं खुलना चाहिए था इनको नोटिस जारी हो चुका है और इसके इलावा प्राइवेट स्कूल हमारे जितने यह सेल्फ एफिडेविट अब इन से हम लेंगे कि एक तो यह यह खुदिस करके हमें एफिडेविट दें कि हम ऐसा काम हम एकाउंटेबल होंगे हम नहीं करेंगे ताकि कनूनी कारवाई से कोई व्यक्ति बचेना दूसरी बात कि जो इनकी ट्रांसपोर्टेशन के वहिकल्स हैं उनका भी एफिडेविट यह देंगे कि हमारी गाडियां ट्रांसपोर की तरह इनकी होगी और अभी भी आप देखेंगे कि जहां ये एफ आई यार उस ड्राइवर के खिलाफ दर्ज होगी वहीं साथ में प्रिंसिपल और ओनर तीनों के खिलाफ जाएगी वही न्यूज 18 पर भी उन्होंने खास बात चीत की शिक्षामंसरी सीमत्रखा ने और कहा कि किसी भी दोशी को बक्षा नहीं जाएगा इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी साफ किया कि जालत नशे में था इसलिए ये हाथसा हुआ है और स्कूल को अब इस पूरे मामले में शोकॉज नोटिस जो है वो भेज दिया गया है इसी के साथा सीमत रुखा ने ये भी कहा कि स्कूल के खिलाख जो है वो सक्त से सक्त कारवाई होगी इनकी स्कूल चल रहा था जो पूरी तरह से गैर कनोनी एक्टिविटी है इनकी दूसरा जानकरी के मताबिक कि जो व्यक्ति बस चला रहा था शायद उसने शराप पी रखी थी और जो गाड़ी है पेड़ से टकराई जिसमें साथ या आठ बच्चों की कैशुलिटी हुई है इस हॉस्पिटल में बारा बच्चे एड्मिट है जिसमें चार बच्चे आईसियू में और दो एक बच्चे थोड़ा अभी हलात के मताबिक थोड़ा सीरियस है पर जान को खतरा नहीं है एसा डॉक्टर बता रहे हैं वो कहारे हैं जैसे किसी को थोड़ी चोट जादा आई है तो उसका सर्जरी हो सकती है और वो टाइम लेगा थोड़ा ठीक होने में तो यह यहां के हलाता है किस किस के खिलाब कानूनी कारवाई इस वक्त आप लोग करने वाले हैं जिस जिसने कानून तोड़ा macam खिलाफ कानूनी कारवाई होगी। स्कूल जो संचालक है आज स्कूल की क्योंकि चुट्टी थी उसके बावजू स्कूल खोला था तो क्या उनकी मानिता रद की जाएगी है उनके खिलाब कानूनी एक्षनव लिया जाएगी। कोज नोटिस दे दिया गया और बिल्कुल कारवाई होगी यही बिल्कुल तो सिक्षा मंत्री खुद पहुंची है रेवाली के अस्पताल में और इसके बाद वो सायद गटनास्तल पर भी पहुंचेंगी क्या आप गटनास्तल भी जाने वाले हैं मैं जाओंगी अभी जहां बच्चों का पोस्मार्टम होना अभी जाओंगी जहां वहाँ पर बिल्कुल तो सिक्षा मंतरी का कहना है कि वो अब यहां से सीधे जो गतना स्थलब वहां पर भी जाएंगे और जहां पर बच्चों का पोश्माटम किया जा रहा है वहां पर भी जाएंगे और परीजिनों से भी मुलाकात करेंगी अबी तक उनका ये दावा है कि आने वाले समय में ना सिर्फ ड्राइवर के खलाब कारवाई होगी बलकि जो स्कूल संचालक है उसके खलाब भी कानूनी कारवाई की जाएगी क्योंकि आज शुट्टी का दिन था और बावजू दिसके स्कूल को खोला गया था जिसके चलते एक बड़ा हाथसा हुआ और छे छात्रों की मौत हो गई द्रमवी शर्मा न्यूजेटीन रेवाडी तो शिक्षा मंदरी के साथ साथ कैबिनेट मंदरी बनवारी लाल पुरोहित भी अस्पताल पहुँचे उन्होंने घायर शात्रों का हाल चाल जाना साथ ही साथ चकित सकों को उचित इलाज की भी आदेश जो है उन्होंने दिये है और दिल दैलाने वाली रटना है और आज कुछ मासूम बच्चों की जान भी गई है और आज इस मक्तरिक आस्पिटल के अंदर में बारा बच्चे एडमिट है आप पांच आईशू में हैं और साथ जर्नलवाड में है तो अभी उनके जर्नलवाड के जो बच्चे हैं से मे करके आया हूं और मैं जिन बच्चों की जान गई है उनके परिवार के समयदना प्रकट करता हूं और जो बच्चे अभी दाखिल हैं उनकी रिकवरी के लिए इस वर से प्रातना करता हूं जल्दी से ठीप हो और जो भी आपके स्कूल की जो लापरवाई हुई है चाए उस स्कूल परसासन की हो चाहिए किसी करमचारी की हो तो उसके खिलाफ सक्त सक्त कारवाई करें गी चाहिए उसका रिजिस्टेशन कैंसिल करना हो चाहिए उसकी अप्लेशन करनी हो और डोक्टर्स यह मुशाव से मैंने कह दिया है कि जो बच्चे हैं एडमिट हैं उनके सुझ सकत हैं गी जनके जनके सब्स्टेु गे चाहिए गया हैं जनके स्म्नके सरी जो भी